कि यह हमारे यहां पर denn early morning sunrise यह हमारा टेक और अर्रेंजमेंट मिरन के बिल्तु थयार हो चुकि judging डsht प्यारा है यह हमारा यहां पर टेंट लगा है और हवा काफी तेज है इसलिए काफी नॉइस आ रही होगी और यह देखिए लोकेशन तो जी यह है पैंगॉंग लेक अर्ली मार्निंग संराइज और यह ब्यूटिफुल वीव और यह हमारा स्टेक आर्रेंग्मेंट यहां पर यह देखिए तो कितना खूब सूर्थ है यहां पर इस्टेम मौसम और यह वीव देखिए कितना शानदार है तो अब हम चाय बगार बनाएंगे चाय पीते हैं फिर फर्दर देखते हैं क्या करने तो फ्रेंड्स अब हम अपनी त्यारी करने चाय बनाने की यह है हमारा टेंट और यह सामने का वीव बाहर काफी तेज हुआ चल जी इसलिए हम टेंट के अंदर ही चाय बनाएंगे तो जी यह हमारा स्टोप रेडी है अब हम पानी जा लेंगे चाय के लिए और फिर बनाएंगे चाय गर्म गर्म से पानी को गर्म होन देते हैं याउज हम जाललेंगे अब चाय पती तो इसमें हम एट करेंगा अब मसाले नाल चीनी अदरग ऐलाईची जलेंगा यह एक पेस्ट है और जालेंगा अब हम इसमें चीनी तब हम इसके देते हैं तियार होने फिर हम गर्म गर्म चाय पिएंगे इस लोकेशन पर देखिए तो फ्रेंस चाय अपनी बन के बिल्कुल तियार हो चुकिए तब देखते हैं टेस्ट करके कैसी बनी है कि दो लोगों के साबसे तो ज्यादा चाय बन गी कोई भात नहीं है इंड्रॉय करते हैं यह बच गई तो अब हमारे पास है चाय बिस्किट और यह बच्छा प्यारा सा अयान अयान लोग लोग एंटे देख़ो कैसी है तो अब आयान टेस्ट कर रहा है चाय गरम है अटेस्ट करके देखते हैं है कई कैसी है चाई कि टेस्ट करके देखते कैसी है अच्छी चाई बनी है ना चलो बिस्किट चाई और ये खुबसूरत सिर्ण जारे चाई उसके बाद एक बाद जाएंगे लेक के नजदीख वहां देखते हैं कैसा माहूल है और उसके बाद फिर आराम करेंगे दिन को लांच करके उसके बाद देखेंगे कि नेक्स्ट हमारा क्या प्रोग्राम रहता है तो अभी फिलाल हम चाय को इंजॉय करते हैं यहां बाहर काफी तेज हवा चल रही है इसलिए हमने अपनी चाय बगर अभी अंधरी प्रिपेर की टेंट पर और यह देखें यहां से वीव हम थोड़े से अलग है जहां पर बाकी कैम्प्स बगर रहे हैं वहां से और यह यहां पर देखें हमारा जो चाय का प्रोग्राम थ और यह अब यहां यहां चाय पी रहे हैं और यह यहां से वीव है काफी अच्छी लोकेशन है अगर आप कुछ एक अंत में टाइम स्पेंड करना चाहिए नेचर के बीच तो एक बहुत प्यारी लोकेशन है अब है चलिए चाय का अनंद लेते हैं और फिर हम लेक के पास ज हो रही है फिर लंच भी हम यहीं करेंगे और उसके बाद देखते हैं अगली डेस्टिनेशन क्या होगी है हमारी कि याजी पैंगॉंग लेक का वीव सुबा सुबा का और यह देखिए पर वहां उपर हम रुके थे कहीं पर और यह देखिए पानी कितना साफ दिख रहे है अगर पास चलके पानी की अवाज सुनते हैं कि देखिए बहुत ही खुब सुथ हुए है और यह लेक बहुत बड़ी है बहुत बड़ी और यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए अच्छा क्लाइमेट और वीव तो लेक का बहुत ही प्यारा है तो यह देखिए और उस साइट वहां पर काफी लोग आए यह देखिए और अब हम इस तरफ चलते हैं जड़ा है तो हम यहां पर बैठे हैं थोड़ी देर थोड़ी देर यहां पर आराम करेंगे देखते हैं लेक की तरफ लेक को नजय करते हैं अब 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 कर देखिए अब लेक्स का पानी थंड़ा ही होता है और काफी सारी लोग यहां नजय कर रहें हवा चल रही है हलकी हलकी सर्दी नहीं यहां पर बिल्कुल भी इस टाइम दूप बहुत अच्छी खेलिए अब आगे जाना बेटे ज्यादा नहीं थोड़ा सबनी जाना आगे तो फेंड सिस्टेम हम बैठे पैंगांग लेके किनारे और यहां पर बहुत ही सुहाना मोसम है मंद मंद सी हवा चल रही है और ढूप खिली है और चारब तर बहुत ही शानदार नजारा है यह देखिए खुबसूर सी पहाड़ियां और कितना वाइब्रेंट कलर है इस लेक का और बिल्कुल साफ पानी है और बहुत ही अच्छा मोसम है यहां पर इस टाइम यह देखिए आयान इंजॉय कर रहा है लेक पे पैंगोंग लेक पे यह देखिए लेक पे जाके वापस आके यह हमारी गाड़ी यहां पर और यह यहां पर लोग इंजॉय कर रहे हैं यह लेक खुबसूर्त मौसम बढ़िया सी लेक